नमस्कार, RS Annapurna kitchen में आपका स्वागत है। आज हम Mathura wale aloo बनाना सीखेंगे, जो कि मथुरा में बहुत फेमस है। तो हमने कढ़ाई में एक बड़ा चम्मच सरसों तेल लिया है, उसमें डालेंगे एक चम्मच जीरा। इसे क्रैकल होने देते हैं। फिर डालेंगे उसमें दो चम्मच हींग। हमें इसमें हींग ज़्यादा डालना है, हमने दो चम्मच हींग डाला है, तो आप हींग की मात्रा कम मत कीजिएगा। और दो हरी मिर्च जिसे बारीक काट के डाला है, इसे हम एक मिनट तक पका लेते हैं। फिर अब हम इसमें डालेंगे दो चम्मच बारीक कटा अदरक और इसे भी हम एक मिनट और पका लेंगे। देखिए हल्का सा लाल हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे दो चम्मच लाल मिर्च पाउडर। ये थोड़ा स्पाइसी होता है, इसलिए आप मिर्ची की मात्रा कम मत कीजिएगा। अगर आपको मिर्ची ज़्यादा पसंद नहीं है तो आप कम कर सकते हैं। उसमें डालेंगे हल्दी पाउडर और इसमें हमने दो चम्मच बेसन डाला है। बेसन को हमें अच्छी तरह पका लेना है। इसका हल्का सा कलर चेंज होने तक इसे हमें लो फ्लेम पर पकाना है। जब ये पक जाए तब हम इसमें डालेंगे एक बड़ा साइज़ का कटा हुआ टमाटर। अब इसे भी हम अच्छी तरह मिक्स करके इसे गलने तक पका लेंगे। इसे ढक देते हैं ताकि जल्दी गल जाए। देखिए टमाटर भी अच्छी तरह गल चुका है। अब हम इसमें डालेंगे एक गिलास पानी। तो हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इसे मिक्स कर लेते हैं। इसके बाद हमने ये दो बड़ा साइज़ का आलू लिया है, इसे हाथ से ही तोड़ लिया है। इसे काटिएगा मत, हाथ से ही आप तोड़ के डालिएगा। और इसे मिक्स कर लेते हैं। स्वाद अनुसार नमक डाल लेंगे। और इसमें हमने दो चम्मच आमचूर पाउडर डाला है। इन सबको डाल के हम अच्छी तरह मिक्स कर लेते हैं। यह सब्ज़ी थोड़ी तीखी और खट्टी होती है। हमने इसमें थोड़ा पानी डाला है क्योंकि ये पकने के बाद थोड़ा ठीक होगा। देखिए सब्ज़ी हमारा अच्छी तरह पक चुका है। इसे हम मिक्स कर लेते हैं और धनिया पत्ती डाल देते हैं और इसे हम मिक्स कर लेंगे। ये ठंडा होने के बाद थोड़ा ठीक हो जाएगा, इसलिए आप पानी भी इसमें थोड़ा ज़्यादा बढ़ा के डालिएगा। देखिए हमारे Mathura wale aloo बनकर रेडी है। आप इसे पूड़ी के साथ एंजॉय कीजिए। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएँ ताकि नई वीडियो आप तक पहुंच सके। धन्यवाद।